इस वीडियो में लोग बात करने में दस ऐसे पॉइंट के बारे में हैं कि यह आपको क्यों जोइन करना चाहिए Amazon को दस ऐसे पॉइंट्स हैं इस वीडियो में लोग लोग तो लाइक करते हैं उसको बेज के वेरिफाई भी गर सकते हो ठीक है तो स्टार्ट करते हैं और मैंने सब कुछ यहां पर पॉइंट डाउन किया हुए लिखा हुए आपने लाप्टाप स्क्रीन पे तो वही में एक एक करके आपको समझाने वाले सारे रिव्यू करने वाले हम लोग तो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले पोइंट के साथ तो लाइक कॉमेंट हो खरी ओंग यह तो लंग लंड की अपरिशनिटीइमि जैसेन के बारे में दौणी वहarloves इस वर्ल्ड की टॉप एकम पनीज में आती है डिफिनेटली आप इसमें काम कर रहा हो तो काफी अच्छा आपो ग्रोथ मिलने वाला है और यहां पर करीर अप्रोट अप्रोटी इस बहुत डेशारे बहुत तरह के लोग आपके साथ काम कर रहा है बहुत जगा के लोग आपक नॉन टेक रोल्स में जो घुसते हो बिसेकली सबसे आदा कोशन सुनी के रहते हैं कि भी है मैं घुसतो जा रहा हूँ पर इसमें करीयर गुरूद कैसा रहेगा तो अच्छा रहता है आप इंटरनली काफी कुछ स्विच वेच कर सकते हो तो वह आगे भी डिसकस करेंगे कैसे क्या चीज़े बास सेकेंड 玩वी आप के बाहें मिल अगलैशनी सीजोन ऊ defend themes और का इस आधनी ये और ऊपर इंटरन तरह सरे अच्छा होता है रहता है आपको यह एक पाईदा रहता है आपको को यह एक फाईदा रहता आपको ए एज्एँआग सकते हो जैसे कि offer मतलब competitive salary जाती है अगर माल लोगो यह और competition है इसका उसी से related आपकी salary मिल रही होगी आप research भी कर सकते हो definitely other than this benefits आपको मिलते है health insurance आपको मिलता है आपको retirement savings plans आपको मिलते हैं पीपिफ जिसको कहते हैं basically retirement savings plans मिलते हैं employee discounts आपको काफी stores पे employee discount मिलता है कि आप Amazon का इडी यूष करो Amazon का वह यूष करो Amazon आपको employee discount मिल रहा होगा तो that is a very good thing and they also offer equity compensation आपको देते है equity compensation क्या होता है कि भी आपको stocks भी जेते हैं वो depend करता है आप कितने साल में कितना stocks मिलता है वो basically अलग-अलग roles के साब से अलग-अलग लोगों के साब से अलग-अलग management अगर आप higher management पे हो, higher post पे हो, definitely आपको जाधा वो benefit मिल रहा होगा तो वो अलग चीज है इसा होता है जितना हमारा annual package है उससे 2x, 3x, 4x, 5x हो जाता है हमारे stocks ठीक है तो ऐसे depend करता है उसके बाद innovative culture है जैसे customer centric काफी innovative और customer centric company है basically Amazon and employee centric भी है, everyday is a day one at Amazon मतलब ऐसे कहा जाता है, day one at Amazon मतलब हर दिन आपका पहला दिन आपका काफी अच्छा कमब है that is innovative customer centric का मतलब क्या हुआ कि भी हा जो company basically वो customer centric है and वो innovations ढूंती रहती है, passionate individual के साथ driven है basically and वो ढूंती रहती है, customer का experience कैसे better करना है तो आपको fast face environment में भी आप काम कर रहे हो तो और काफी कुछ साब को सीखने को मिलता है and who will constantly push you to give the better boundaries को आगे, pushing the boundaries को पुष करेंगे and finding the best of the best, best of the best experience कैसे customers को दिया जाए that is very very good point, ठीक है उसके रहत फॉर्थ पॉइंट आता है, that is diversity and inclusion कि भी है, जैसे Amazon एक ऐसी company है, जो 200 प्लस countries में है तो भाई, 200 प्लस countries में है, तो definitely आपको अलग-अलग लोग होते हैं, जो काम करते हैं आप लोग के साथ diverse kind of, वो है, and inclusion पर काम करते हैं, basically, ठीक है inclusion और diversity पर Amazon बहुत जादा काम करता है and they are welcome, people from every country, every state to definitely काफी अच्छा diverse workplace होगा, तो आपको सीखने को काफी कुछ मिल रहा होता है आपको जानने को काफी कुछ मिल रहा होता है, company कैसे गाम करती है, कैसे उनके देश में होता है, कैसा वहाँ आपके टीम में ही अलग-अलग जगह के लोग होगा, यहां पर they also offer resource group आपको प्रोवाइड किया जाते है diversity and inclusion trainings प्रोवाइड किया जाते है, and variety of other program आपको प्रोवाइड किया जाते है to support the diversity and inclusion in the workspace, मतलब आपको diversity and inclusion support करने के लिए यह programs भी करवाइड है, training programs होते हैं जो आपको करवाया जाते हैं, जिससे आपको growth बहुत ज़्यादा होता है next 5th point is focus on sustainability, तो focus basically जो Amazon है यह नहीं focus करता है, अब यह जल्दी-जल्दी result मिल जाए, it is not like that Amazon focuses on, और these kind of companies focus on the sustainable result कि भाई जो एक result यह एक तरीका ऐसा निकालो कि sustainable मतलब rely कर सके आदमी उस पर sustain करे वो पर तिलर वो चीज टिकाओ हो ठीक है, तो वो जुगाल पर कोई चीज नहीं चल रही है, टिकाओ वो चीज है, sustainable हो, sustainable चीज़ें पर चले है and responsible company है, then they said the ambition was sustainability and continuous work to reduce the environmental impact, ठीक है, environmental impact जो भी है, वो रेड्यूस करने के लिए, sustainable changes वगरा लेके आते रहते हैं, definitely अब गाफी कुछ वहां से भी सीखने को मिलता है, उसके 6th point, that is access to edge cutting technology, तो edge cutting technology का एक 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 ग्जामपल में आपको बताता हूं, जैसे इनका Amazon का वर जो वेयर करते हैं, अपने data verification में भी आप robots का यूज कर रहा हो, different technologies का यूज कर रहा हो, तो उससे क्या होगा, edge cutting technologies है, basically, top technologies है, and इसमें आपने सुना होगा, roles भी होते है, Tron के जैसे roles होगा, ठीक है, तो ये robots के accuracy वगरा चक करते है, manual accuracy, कि हाँ भी है, सब कुछ सही कर रहा है कि नहीं कर मिलता है, and आप latest technologies पर काम करो, latest जो चीजे मार्केट में है, आप किसी को बताओ कि काफी fascinating सा लगता है, कि हा, you are working with robots, ठीक है, बहुत ही fascinating सा लगता है, बहुत ही catchy सा लगता है, and आप खुद को सीखने में काफी कुछ मिलता है, that is, you will be learning so many things, because if you are working with a technology, edge cutting technology, top technologies in the world के, उनके सा आपको काफी tools वागरा भी दिया आते हैं, जो आपको success, मतलब success पाने में बहुत बहुत है help करते हैं, other than this, that is a seventh point, global impact, जैसे कि मैंने आपको बताया कि यह आप 200 plus countries में Amazon का यह है, that is 200 plus countries में Amazon function करती है, ठीक है, वहाँ e-commerce है basically, तो basically आप बहुत बड़ा difference कर रहे हो, अगर यहा कोईच भी करना है, तो बहुत बड़ा impact, आप globally बहुत अच्छा impact दे रहे हो, तो आपको responsibility उतना responsible बनना पड़ेगा, and वो responsibility भी आप सीख जाते हो, अगर आप यहाँ पे काम करते हो, ठीक है, because काफी volume में यह लोग वो करते हैं, that is, बहुत wide audience को लोग target करते हैं, तो आपको responsible होना पड़ेगा, और काफी checks होते हैं, काफी quality checks होते हैं, जिसके पहले वो बन्दे मतलब live होते हैं, वो चीजें live होते हैं, जो भी changes होते हैं, वो live होते हैं, काफी quality checks और काफी चीजें होते हैं, तो वो definitely बहुत अधा important point है, 8th point is opportunities of learning and development, कि भी ही आप इस company में घुजगे, उ अभूस, anyone is working in Amazon, और वो बन्दा सोचता है कि मेरे को higher studies करनी है, मेरे को MBA करना है, तो tuition assistance program होता है, जिसमें लोग high education होता है, उसके लिए आपको pursue करने के लिए आपको help भी करते हैं, उसमें आपको proper guidance वगरा दी आती है, सारे चीज़ें करवाती है, that is the assistance program, ठीक है, tuition assistance program, आप जाके Google search भी कर सकते हो, definitely, सारे विदम verified points, एक्दम correct points है, उसके बाद ninth point आता है, that is flexible work arrangement, तो भाई, ये बहुत अचाला मेरे को, that is important समझते है work-life balance का, other than this, आपको ये भी समझते है, कि अगर मालो आपको इतरा important नहीं है, तो आप घर से भी काम कर सकते हो, and same day आप अगले दिन मन करें, तो आजाओ, तो भाई, आपके उपर depend करता है, जाना है, तो जा सकते हो, ठीक है, and it is totally flexible scheduling है, ऐसा नहीं, ये नो से पांच की job होती है, आप वो भी team पे depend करता है, different event चीजों पे depend करता है, कि भी आपके team अगर 10 बचे से आती है, तो आप 10 बचे से तो आप 10 बचे से कोई issue नहीं हो रहा है, कोई problem नहीं हो रही है, work-life balance बहुत अच्छा maintained है, वो सारी चीज़े, बहुत important है, बहुत important है, अभी हो सकता है, आपको ना लगे, बट आप जब एक बार job में हो सोगे न, तो ये सारी चीज़े बहुत जादा matter करती है, बहुत जादा matter करती है, चोट part of the community, of the like-minded people, and individual who are passionate to work in their work, ठीक है, उनके work में passionate हो काम करने के लिए, and committed to the delivering the best possible result, मतलब जो best possible result है, वो देने के लिए एकदम committed, because best of the talents वो hiring करते है, definitely आप इसमें घुस रहे होगा, तो काफी अच्छा था आपको सीखने को मिलेगा, and अगर आप internally, मतलब आप कुछ टाइन का channel interviews देके, वो सारी चीज़े करके, definitely सारी चीज़े matter करती है, तो यह 10 points थे, अगर आपको वीडियो ची लेगे, like करे, comment जरू करना, नीचे comment करके हमें, बताना भी कैसा लगा भी है, कोई भी doubts है, कोई भी आपको suggestion है, comment करे जरू बताना, काफी हमें अच्छा लगेगा, वो suggestion, apply करने में, definitely काफी अच्छा रहा है, प्राक्टिकल लेगा, definitely हम लोग जल जलती apply करेंगे, like कमेंट करेंगे, like कमेंट करेंगे, मिलते हैं एक वीडियो में, कोई और कमपनी का review चोई, तो यही सारी वीडियो थी, मिलते हैं नेक शीडियो में, जहन उन्दे मातरम, पिर हमारा देशकी मासर्ड्रा साथ चैनल वहां पर काफी अमलुक चीजें लेकर आ रहे हैं, वहां जाके follow कर सकते हो, हमारा य precisamente मापनी चीजे 5947 चैनल इस चैनल पर ब्लाग चैनल खेंगे, like丁शा झालो करें